आरबीएल बैंक के अंदर दोस्तों 170 लेवल से लेके 190, 190 के बाद 210, 220 के बाद 240 लेवल, पूरे के पूरे लेवल हमारे आरबीएल बैंक के अंदर अचीव हो चुके हैं। अब आज का वीडियो क्यों अपलोड कर रहा हूँ? आज का वीडियो इसलिए अपलोड कर रहा हूँ कि आपको एग्जिट करना क्यों ज़रूरी है, आरबीएल बैंक के अंदर अपना कैपिटल बचाना कितना ज़रूरी है, आज के वीडियो में ही बताने वाला हूँ दोस्तों, क्योंकि ऑलरेडी हमारे टारगेट्स पूरे के पूरे अचीव हो चुके हैं। होल्ड करके चले, एग्जिट करके चले, आपको खुद पता चल जाएगा जो मैं आगे चल के कैंडल चार्ट एनालिसिस करने वाला हूँ। और प्रीवियस जो मैंने एंट्रीज बताई थी वो एंट्रीज आज के वीडियो में भी रिपीट करने वाला हूँ दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Hello everyone, मैं हूँ मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूँ आरबीएल बैंक लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। आरबीएल बैंक का कैंडल चार्ट देखेंगे तो क्या समझ में आ रहा है, कैंडल के अंदर पूरी अप ट्रेंड रैली देखने को मिल रही है, आरएसआई ऊपर लेवल पे ही चल रहा है। और मैक्ड देखेंगे तो मैक्ड ज़्यादातर किसी को समझ में नहीं आता है दोस्तों, मैक्ड ज़्यादा से ज़्यादातर किसी को भी समझ में नहीं आता है मैक्ड। तो अब जो मैं मैक्ड भी डिटेली समझा दूंगा क्यों आपको मैंने 240 लेवल फाइनल बताए थे 210 के बाद, मैं आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। और इसके लिए जो क्लब हुआ है, क्लब होके इधर जो रिवर्स पैटर्न सॉलिड स्टार्ट हुआ है नेगेटिव का, इसका इम्पैक्ट स्टॉक पे क्या पड़ेगा ये भी आज के वीडियो में डिटेल बता दूंगा। तो चलिए कैंडल चार्ट में घुस जाते हैं। अब आप देख सकते हैं आरएसआई ऊपर लेवल पे ही चल रहा है। अगर हम लोग ऊपर लेवल जाता हुआ आरएसआई एग्जिट भी करें और ये लेवल पे, ये लेवल पे, लेवल पे कौन से लेवल पे भी एग्जिट करें, आप देख सकते हैं आरएसआई पूरे लेवल्स पे, पूरे लेवल्स पे 75 लेके चल रहा है। ये लेवल पे 75, ये वाले लेवल पे 75 और ये वाले लेवल पे भी 75। पर आरएसआई एक ही लेवल पे ट्रेड कर रहा है, पर इसके अंदर स्टॉक आगे बढ़ रहा है, देख सकते हैं दोस्तों। इसीलिए कभी भी काम कर रहे हैं आरएसआई पे तो एक आध बार मैक्ड भी देख लीजिए। जब ये क्लब हो चुका, जब मैक्ड के अंदर क्लबिंग हो चुका, मैंने इधर ही 170 पे एंट्री करा दिया, 175 पे एंट्री करा चुका, 190 लेवल के पास एंट्री करा चुका, रिवर्स जाता हुआ 205 पे भी मैंने हर लेवल पे एंट्री कराया था 240 लेवल पे एग्जिट करने के लिए। क्यों कराया था दोस्तों? अगर आप आरएसआई छोड़ दीजिए, कैंडल चार्ट भी छोड़ दीजिए, बस फोकस करिए मैक्ड पे, ठीक है दोस्तों। अगर आप प्राइस लेवल भी नहीं देखेंगे इंट्राडे के अंदर, मैक्ड की भी पकड़ के चलेंगे तो भी आपको प्रॉफिट बुकिंग होगा। एक कैंडल पे आरएसआई पे ज़्यादा फोकस नहीं करते हुए भी। अब आप देखिए इधर क्लब हो चुका, सभी को मैंने एंट्री करा दिया। ये सिंगल क्लब नहीं है दोस्तों, ये डबल क्लब है। इधर हमें ये वाला और ये वाला दो क्लबिंग देखने को मिला। जैसे जैसे दूरी जाते हुए दिखा। मैंने आपको 210 लेवल बता दिया। अगर सेफ ट्रेडर है, शॉर्ट टर्म टारगेट्स में ट्रेड कर रहे हैं तो इधर एग्जिट कर सकते हैं। और आगे बढ़ता हुआ इसके अंदर हमें पैनिक सिचुएशन क्रिएट हो रहा था, क्योंकि इधर सॉलिड कैंडल्स देखने को मिल रही थी और इसके अंदर लूज कैंडल भी देखने को मिल रही थी, पर इसके अंदर दूरी कम हो रही थी, पर इसके अंदर क्लबिंग देखने को हमें किधर भी नहीं मिली। इसीलिए मैंने क्या कर दिया दोस्तों, 240 लेवल फाइनल लेके चलिए। अगर ऊपर जाता हुआ अबाउट 10 मैग्ड भी चले गया, अबाउट 10 मैग्ड भी चले गया तो 100% 200% अभी के लिए 100 200% नहीं चल रहा है, तो 1000 से 200% की बात कर रहा था कि इसके अंदर अबाउट 10 जाते हुए कौन सा भी लेवल दे, पहले तो 240 देगा, ये ऊपर जाता हुआ 242 दे, 243 दे, ऐसे 2 से 3 रुपए के फर्क में वेट मत करिए, 240 पे ही एग्जिट कर लीजिए। डिटेली वीडियो अपलोड करके बता दिया और लेवल भी हो चुके हैं। और अबाउट 10 जाता हुआ इसके अंदर ये जो क्लबिंग देखने को मिल रहा है, ये क्लबिंग ही देखने को मिल गई, यानी ये क्लबिंग है दोस्तों रिवर्सल का। कल और एक solid candle pattern reversal negative में बन गया तो समझ जाइए रिवर्सल रैली आ चुकी है। ये आगे बढ़ता हुआ डबल क्लबिंग हुआ तो ही स्टॉक के अंदर अपर अपर ट्रेंड रैली देखने को मिलेगी 270 लेवल की। कौन से लेवल की? 270 लेवल की। कैसे? इधर एक क्लब हो चुका दोस्तों, आगे बढ़ते हुए इधर से ही ऐसे रिवर्सल क्लब हो चुका, रिवर्सल क्लब हो चुका, ये दो क्लब ऐसे हो चुके तो ही स्टॉक के अंदर अपर ट्रेंड रैली देखने को मिली, वरना दोस्तों इसमें तो 240 ऑलरेडी बता दिया था। अगर 240 पे एग्जिट कर चुके हैं ठीक है, अगर एग्जिट नहीं करें मंडे लाइव मार्केट में 235, 236, 240 भी मिला, एग्जिट करके चलिए, क्योंकि डबल क्लबिंग पे स्टॉक आगे बढ़ेगा, वरना आगे नहीं बढ़ेगा दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
11 दिसंबर 2020 फ्राइडे RBL Bank का क्लोजिंग है 235.55 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ 14 दिसंबर 2020 मंडे के लिए। मंडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले। आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं।